दोस्तों, अगर आपको नेक पेन यानी गर्दन में दर्द की समस्या, शोल्डर्स में पेन यानी कंधों में दर्द की समस्या, upper back pain, lower back pain की समस्या यानी कमर में दर्द की समस्या रहती है, तो इसका सबसे बड़ा कारण है कि आपकी जो ये जॉइंट्स है ना, गर्दन, कंधों और पूरी की पूरी स्पाइनल कॉर्ड की जो जॉइंट्स है ना, इनमें बहुत ही ज़्यादा स्टिफनेस यानी कड़ापन है। तो आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको ऐसे सुपर इजी और सिंपल और इफ़ेक्टिव अभ्यास सिखाऊंगी जिनको कि आपको निरंतर करते रहना है। इन अभ्यासों को अगर आप करते हैं तो इससे आपको बहुत से लाभ मिलेंगे। और वो लाभ कौन-कौन से हैं? गर्दन का दर्द, कंधों का दर्द, बैक पेन की समस्या, ये तो दूर भागेंगे ही भागेंगी। इसके अलावा पूरे शरीर का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इम्प्रूव होगा, आपके शरीर की रोगों से लड़ने की क्षमता इम्प्रूव होगी यानी इम्यूनिटी बूस्ट होगी, आपके शरीर का नर्वस सिस्टम यानी तंत्रिका तंत्र बहुत अच्छी तरीके से स्ट्रेंथन होगा। साथ ही उन लोगों के लिए हाईली बेनिफिशियल है जो हमेशा ऑफिस में बैठ के या कुर्सी में एक जगह पर बैठ के काम करते हैं, सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा मूव नहीं करते हैं। एक ही जगह पर बैठे बैठे क्या होता है, धीरे धीरे स्पाइनल कॉर्ड ऐसे झुकेगी, गर्दन झुकेगी, कंधे झुकेंगे, इस तरीके से बैठे बैठे बॉडी का जो पॉस्चर है वो बिगड़ जाता है, जिससे कभी कभी आपने देखा होगा कि लोगों के यहाँ पे आ, कंधों पे कुबड़ निकल जाता है। तो उन समस्याओं से भी आपको बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगी। इन अभ्यासों को जब आप करते हैं तो ना सिर्फ गर्दन, कंधे और बैक पेन, बल्कि आपकी पूरी की पूरी चेस्ट रीजन बहुत अच्छी तरीके से स्ट्रेच होती है, जिससे हार्ट और लंग्स वेंटिलेट होते हैं और पेट पर जेंटली दबाव होने के कारण एब्डोमिनल मसल्स मजबूत होंगी आपकी। इसके अलावा सारे आंतरिक अंगों को हल्की मसाज मिलने से उन अंगों की भी कार्यक्षमता इम्प्रूव होती है। अब ये तो हो गए लाभ। अब जान लीजिए सावधानियां। ऐसे लोगों को इन अभ्यासों को नहीं करना है जिनकी कि अभी तबीयत खराब है या कि अभी कोई रीसेंट एब्डोमिनल सर्जरी या कोई बैक की सर्जरी हुई है, वो अभ्यास ना करें। कंधों की सर्जरी हुई है, वो अभ्यास ना करें। अगर आप प्रेग्नेंट महिला हैं, अगर ऐसी लड़कियां या औरतें जिन जो पीरियड्स के दौरान हैं, पहले, दूसरे या तीसरे दिन इन अभ्यासों को कम्प्लीटली अवॉइड करें, क्योंकि इन अभ्यासों को आपको पेट के बल लेट कर करना होगा। तो वीडियो तो बहुत ही ज़्यादा लाभदायक और हेल्पफुल होने वाली है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को देखते देखते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अभी भी सत्तर परसेंट ऐसे लोग हैं जो वीडियोस तो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया है। तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का अटूट हिस्सा बन जाइए। और नीचे जो घंटी का निशान है अगर आप उसको दबा देंगे ना, तो जब भी मैं वीडियो डाला करूंगी उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल लैपटॉप पर मिल जाएगा आपको सबसे पहले, ताकि आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना किया करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपको बताने वाली हूँ एक बोनस टिप। तो आइए आज के दिन का सबसे पहला अभ्यास करते हैं जो कि वार्म अप तो है ही है, वार्म अप के साथ साथ ये हमारे एक एक वर्टिब्रा की जो टेंशन है ना उसको इस तरीके से छू मंतर करेगी। गर्दन पर भी इफेक्ट आएगा, कंधों पर भी इफेक्ट आएगा, पेट पर, छाती पर, स्पाइनल कॉर्ड पर, कमर पर, हिप्स पर, थाइस पर आएगा। इसका नाम है, जनरली आप इसे कैट एंड काउ स्ट्रेच के नाम से जानते हैं या marjaryasana और bitilasana के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले आप इस तरीके से टेबल टॉप पोजीशन पे आ जाएंगे। टेबल टॉप पोजीशन पे जब मैं हूँ तो देखिए मेरे दोनों घुटनों के बीच में कमर जितना फासला है और दोनों हथेलियों के बीच में अपने शोल्डर लेवल जितना फासला है। ये भी आप नोटिस कर रहे होंगे कि मेरी रिस्ट, मेरी एल्बो, मेरे शोल्डर ये सारे एक लाइन में हैं और मैंने अपनी बॉडी को बहुत रिलैक्स किया हुआ है, स्टेबल कर रखा है इस तरीके से। अब सांस लेते हुए अपनी पूरी की पूरी पेट की मांसपेशियों को मैंने ढीला छोड़ दिया है और चेस्ट को मैंने नीचे की तरफ, फ्लोर की तरफ पुश किया, पूरी की पूरी स्पाइनल कॉर्ड को मैंने आर्च किया और छत की तरफ देखने की कोशिश कर रही हूँ जिससे गर्दन के ऑपोजिट बहुत अच्छा स्ट्रेच आए इस तरीके से। सांस छोड़ते हुए अपनी पेट की मांसपेशियों को मैंने अंदर की तरफ पुल किया है और पूरी की पूरी एक एक वर्टिब्रा को मैंने छत की तरफ खींचा, राउंडेड कर दिया अपनी स्पाइनल कॉर्ड को और अपनी नेवल रीजन की तरफ देख रही हूँ ऐसे। सांस लेते हुए पेट की मांसपेशियों को ढीला छोड़ें, look up toward the ceiling ऐसे, और सांस छोड़ते हुए look towards your navel region ऐसे। इनहेल, सांस ले रहे हैं, स्पाइनल कॉर्ड को पूरा ढीला छोड़ दिया, ये हो गया काउ स्ट्रेच इस तरीके से। सांस छोड़ते हुए कैट स्ट्रेच इस तरीके से। bitilasana और marjaryasana ऐसे। तो इसका अभ्यास कम से कम 10 से 15 बार आपको करना है और फिर आप इसका इफेक्ट देखेंगे कि आपकी स्पाइनल कॉर्ड में कितनी अच्छी फ्लेक्सिबिलिटी डेवलप हो गई है। जो आपको हल्का हल्का पेन बना रहता है ना, वो पेन भी नहीं बनेगा और साथ ही गर्दन,कंधे और पूरे के पूरे पेट की मांसपेशियों पर भी इसका बहुत अच्छा इफेक्ट आएगा। तो इसका अभ्यास, सांस लिया, और सांस छोड़ा। और ऐसे झटका देके ऐसे अभ्यास ना कीजिएगा, झटका देना हमारा काम नहीं है। मैंने आपको जैसे बताया, सांस लेते हुए ऊपर छत की तरफ देखना है और सांस छोड़ते हुए अपनी नाभि को कॉन्ट्रैक्ट करना है और पूरी की पूरी लोअर बैक को अंदर की तरफ ऐसे पुश करना है और इस तरीके से अभ्यास करना है। झटका देके अभ्यास करेंगे तो काम बिगड़ जाएगा। और फिर ये अभ्यास करने के बाद अपने दोनों पैर की एड़ियों को एड़ियों को एक दूसरे से दूर करें, अंगूठों को जोड़ें एक दूसरे के साथ और फिर यहीं पर दोनों घुटनों के बीच में इतना ही फासला रहने दें और अपने हिप को अपनी हील के ऊपर ऐसे रख दें और दोनों हाथों को ऐसे स्ट्रेच करें, ऐसे सामने की तरफ जितना स्ट्रेच कर सकते हैं ऐसे। और फिर उसके बाद धीरे से अपनी चेस्ट को और अपने हेड को इस तरीके से फोरहेड को ड्रॉप कर दें। कम से कम एक से दो मिनट यहीं पर हेड ड्रॉप करके रेस्ट करेंगे नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ। इससे क्या होगा कि आपकी पूरी की पूरी रीढ़ की हड्डी आगे की तरफ खींच रही है, कंधे आगे की तरफ खींच रहे हैं, तो बहुत अच्छा एक लेंथनिंग इफेक्ट आपको महसूस होगा। और जब आप हेड ड्रॉप करेंगे तो ब्लड सर्कुलेशन हेड की तरफ इम्प्रूव होने से आप एक कामिंग इफेक्ट महसूस करेंगे जो आपकी नर्वस सिस्टम को, ब्रेन को काम डाउन करेगा। अब हम आगे का अभ्यास जो है वो पेट के बल लेट कर यानी कि Prone पोजीशन पर करेंगे। अब इस अभ्यास को करने के लिए पेट के बल आराम से लेट गए हैं, चेस्ट को आराम से मैट पर ड्रॉप कर दिया और दोनों हाथों को ऐसे टी की पोजीशन पे लेके आइए और दोनों पैरों को भी इस तरीके से आ, स्टार की पोजीशन पे ऐसे रखिए और अपने माथे को ऐसे मैट पर ड्रॉप कर दीजिए। अब हम सबसे पहले अभ्यास कर रहे हैं, अपने राइट पाम को लेफ्ट पाम के साथ ऐसे जोड़िए, जैसे सैंडविच बनाते हैं ना, लेफ्ट और राइट एक दूसरे के ऊपर। तो अपने लेफ्ट पाम के ऊपर राइट पाम को हमने ऐसे रख दिया, दोनों पैरों के बीच में फासला ज़रूर रखिएगा। और फिर उसके बाद क्या किया, सांस लेते हुए धीरे धीरे राइट हथेली जा रही है छत की तरफ, छत की तरफ, और पूरा ऐसे घूमते हुए अब मेरी चेस्ट जो है वो सीलिंग की तरफ चली गई और चेहरा सीलिंग की तरफ, ऐसे पूरा का पूरा स्पाइनल कॉर्ड कैसे ट्विस्टेड है, गर्दन और कंधे किस तरीके से ट्विस्टेड है इसको फील करें। और सांस छोड़ते हुए वापस से अपने लेफ्ट पाम को राइट पाम के ऊपर ड्रॉप कर दिया। सांस लिया, सांसों को रोका, five four three two one, और सांस छोड़ते हुए वापस से दोनों हाथों को एक दूसरे के साथ जोड़ दिया। एक बार और, अगर आप सांसें नॉर्मल लेना चाहते हैं वो भी करें, सांसें नॉर्मल लें, सिर्फ हाथों को उठाएं। लेकिन जब आप किसी अभ्यास को सांस लेना, रोकना, छोड़ने के साथ करते हैं तो इसका इफेक्ट बहुत ही अच्छा आपके ब्रेन पर भी होता है।
और फिर उसके बाद सांसें नॉर्मल लेते रहें और दोनों हाथों को इस तरीके से जोड़ दें। तो एक तरफ अभ्यास करने के बाद इसी अभ्यास को दूसरे तरफ भी करना ज़रूरी है। तो जैसे मैंने अभी थ्री टाइम्स ये अभ्यास किया, इन्हेलेशन के साथ हाथों को अलग किया, रिटेन किया सांसों को जब पोस्चर को रोका और फिर सांसें छोड़ते हुए वापस से आ गए। तो अब यही अभ्यास हम तीन बार लेफ्ट साइड करेंगे। फिर से ऐसे स्टार बन के लेट गए ऐसे। अब लेफ्ट पाम को राइट पाम के साथ ऐसे जोड़ दें, ऐसे जोड़ दिया और फिर उसके बाद सांस लेते हुए राइट हथेली को उठाया और पूरा ट्विस्ट करते हुए ऐसे घूम गए, ऐसे। आप देख रहे हैं ये ट्विस्टिंग का इफेक्ट ही है जो कि आपकी इम्यूनिटी बूस्ट करेगा, नर्वस सिस्टम जो है उसको स्ट्रेंथन करेगा, ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करेगा। और सांस को रोक लिया और सांस छोड़ते हुए दोनों पाम्स को फिर से एक दूसरे के ऊपर रख दिया, ऐसे। फिर से दो बार और। इनहेल, सांस लिया, सांसों को रोका, पोस्चर को होल्ड किया, दोनों पैरों को मत उठा लीजिएगा। Five four three two one, then join both your palms together. इस तरीके से एक बार और सांस ले लें, दोनों पैरों को मैट पर ही रखें और पूरा जो ट्विस्टिंग इफेक्ट लोअर बैक पर कितना अच्छा आ रहा है, पूरी की पूरी पेट पर और स्पाइनल कॉर्ड कैसे ऑपोजिट ट्विस्ट आई है। और फिर उसके बाद रिलीज कर दें और फिर उसके बाद अब रेस्ट करेंगे। रेस्ट करने के लिए क्रोकोडाइल पोज में रेस्ट करेंगे। राइट पाम को लेफ्ट शोल्डर पर, लेफ्ट पाम को राइट शोल्डर पर रखा और एल्बो को बाहर ऐसे रखा और चेहरे को किसी भी साइड टर्न करके पेट के बल लेट गए। नॉर्मल ब्रीदिंग करेंगे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। अब ये अभ्यास करके आपने खुद इफेक्ट देखा होगा अपने पूरे गर्दन, कंधों और पूरे के पूरे स्पाइनल कॉर्ड पर। अब अपर बैक पर तो इसका इफेक्ट आ गया, सर्वाइकल रीजन और आपके थोरेसिक रीजन पर इसका इफेक्ट आ गया, लंबर रीजन पर इफेक्ट आ गया, बेसिकली अपर बैक पर। अब ज़रा लोअर बैक पर काम करते हैं। लोअर बैक का भी इफेक्ट इतना ही ज़्यादा बेहतरीन होगा और बेनिफिट भी वही है सारे। अब अपने एल्बोज को ऐसे अपने मैट पर रखें, हथेलियों को फ्लोर की तरफ ऐसे टर्न कर दें ताकि आपकी एल्बोज जो हैं बहुत ही अच्छा एक सपोर्ट का काम करें। तो बॉडी का वेट, आपकी अपर बॉडी का वेट आपके एल्बो और आपके बाजुओं पर है, पाम्स को ऐसे मैट पर रखा है। दोनों पैरों को अब एक दूसरे के साथ ऐसे जोड़ लें इस तरीके से। और अब अपने राइट पैर को उठाएं, राइट पैर को घुटने से मोड़ें और फिर धीरे से अपने राइट पैर के पंजे को लेफ्ट घुटने के दूसरी तरफ रखें और ऐसे इस तरीके से छत की तरफ देखें ऐसे। और फिर उसके बाद वापस से राइट पैर को मैट पर उसी जगह पे रख दें जहां से उठाया था। फिर से सांस लिया, और सांसों को रोका, छत की तरफ देख रहे हैं। 5 4 3 2 1 और फिर उसके बाद सांस को छोड़ दिया ऐसे नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ। और अगर ऐसा है ना कि आपके, आपका जो पैर का पंजा है वो ऐसे मैट पर ऐसे ड्रॉप ना कर पाए तो कोई बात नहीं, जहाँ तक हो सके अगर ऐसे भी उठ उठ के रहता है तो ऐसे होल्ड कर लें और फिर उसके बाद नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ करें, चाहे ब्रीदिंग के साथ करें। मैं हमेशा रिकमेंड करती हूँ शुरू शुरू के जो अभ्यासी हैं, जो बिगनर्स हैं, वो नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ करें, लेकिन कुछ दिन जब आपका अभ्यास करते करते हो जाए तो कोशिश करें अपने अभ्यासों को सांसों के साथ सिंक्रोनाइज करके अभ्यास करें। फिर से अब दूसरी तरफ राइट को कर लिया, अब लेफ्ट की तरफ। अब लेफ्ट पैर के पंजे को उठाया, घुटने से मोड़ा और दूसरी तरफ ऐसे ड्रॉप कर दिया और छत की तरफ देख रहे हैं ऐसे। और फिर उसके बाद वापस से लेफ्ट को ड्रॉप कर दें। इनहेल लेफ्ट साइड और रिटेन योर ब्रेथ, होल्ड करें। 5 4 3 2 1 एंड वापस से अपने पैर को ड्रॉप कर दें। फिर से एक बार और सांस लें, रोकें सांसों को और सांस को छोड़ दें और फिर रेस्ट करेंगे फिर से क्रोकोडाइल पोज में इस तरीके से।
अब हम अगले आसन का अभ्यास पीठ के बल लेट कर करेंगे।
चाहे तो लेफ्ट पैर को इस तरीके से घुटने से मोड़ा, राइट पाम को राइट थाई के ऊपर रख दिया और धीरे धीरे अपने लेफ्ट पैर को ऐसे सीधा कर रहे हैं। सांस लिया और सांस छोड़ते हुए 5 4 3 2 1 और फिर उसके बाद हेड को ड्रॉप कर दे और अपने पैर को भी ड्रॉप कर दे। अब जो लोग अपने पैर लाइक इस तरीके से पैरों को ना पकड़ पाए, स्ट्रैप का फिर से इस्तेमाल करेंगे। लेफ्ट साइड भी ऐसे हाथ को ऐसे फंसा लिया, सांस लिया और सांस छोड़ते हुए इस तरीके से हेड को ले जाएं। अगर ज़्यादा देर तक नहीं रोक सकते नॉर्मल ब्रीदिंग के साथ, और फिर उसके बाद हेड को ऐसे ड्रॉप कर दें। तो इन सभी अभ्यासों को 3 बार, 5 बार, 7 बार राइट और लेफ्ट दोनों तरफ करें। और अब अपने पैरों को ऐसे सीधा कर लिया, अब दोनों पैरों को घुटनों से मोड़ें और अपनी थाई को बेली की तरफ लेके आएं। दोनों हाथ की उंगलियों को ऐसे फंसाएं और इसको अपने पैरों के ऊपर रख दें और धीरे धीरे अपनी स्पाइनल कॉर्ड को इस तरीके से मसाज करेंगे। ऐसे पवन मुक्तासन में लेटे हुए झूला झूलेंगे ताकि अभी हमने जो सारे अभ्यास किए हैं जिससे स्पाइनल कॉर्ड पर जो भी खिंचा हुआ, लोअर बैक पर जो भी खिंचा हुआ, उन सब को काउंटर किया जा सके। तो इस तरीके से लेटे हुए झूला झूलेंगे पवन मुक्तासन में लेटे हुए। इससे पूरी स्पाइनल कॉर्ड को मसाज मिलेगी और नर्वस सिस्टम स्ट्रेंथन होगा। पेट पर दबाव पड़ रहा है ऐसे। और अब रेस्ट करेंगे Shavasana में लेटे हुए।
दोनों पैरों को सीधा कर दिया। और Shavasana में कम से कम पाँच से दस मिनट लेटे हुए नॉर्मल ब्रीदिंग करें, बॉडी को रिलैक्स हो जाने दें। तो वीडियो की शुरुआत में मैंने जिस बोनस टिप्स की बात की थी वो ये है कि बहुत से लोग क्या करते हैं ना, जब बैठेंगे तो इस तरीके से उनकी कमर की जो पोजीशन है वो ऐसे हो जाती है और सामने झुक कर बैठ जाएंगे और फिर अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में काम करते करते, और ये जानकर नहीं करते, आदत की वजह से इस तरीके से झुक जाती है। अब देखिए, अगर इस तरीके से कमर गर्दन हमेशा झुकी रहेगी तो इससे क्या होगा कि आपकी स्पेसिफिक वर्टिब्रास पर इफेक्ट आएगा, आपकी लोअर बैक पेन पर स्पेशली और आपके लंबर रीजन पर स्पेशली आपके उन वर्टिब्रास पर एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ रहा है जहां से ये ऐसी बेंड है इस तरीके से। और अगर इस आदत को आप सुधार लें, और ये आदत आपकी एक दिन में नहीं सुधरने वाली, आपको जब याद आए कि मेरी कमर गर्दन इस तरीके से झुक गई है, सामने की तरफ आप झुक गए हैं, उसी वक्त आप अपनी स्पाइनल कॉर्ड को ऐसे सीधा करें, खड़े हो जाएं, अपने पूरे के दोनों हाथ की उंगलियों को इस तरीके से एक दूसरे के साथ फंसाएं और दोनों हाथों को ऊपर की तरफ ऐसे खींचे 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 और फिर उसके बाद हाथों को घुटने के ऊपर ड्रॉप कर दें। तो ये इस तरीके से बैठे बैठे स्ट्रेच कर लें या खड़े खड़े स्ट्रेच कर लें। और जब भी आपको याद आए कि कमर गर्दन ऐसी झुक गई है तो आप ऐसा इमेजिन करें कि आप एक मिरर के सामने बैठे हुए अपने आप को देख रहे हैं, फिर अपना काम आसानी से करें। तो सीधे बैठने का मतलब ये नहीं कि बहुत तन के आप बैठे हैं या सामने झुके हुए बैठे हैं, सिंपल ऐसा कि आपकी लोअर बैक पेन, आपकी रीढ़ की हड्डी, आपका गर्दन, आपका सर एक लाइन में रहे। अगर आपने ये काम करना शुरू कर दिया तो आपको बैक पेन ज़िंदगी में नहीं होने वाला है। दोस्तों, अगर आप मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्यम से सुबह सात बजे से आठ बजे कंडक्ट किया जाता है, जो कि ग्रुप क्लासेस होती हैं। इन क्लासेस में आपको सीखने के लिए क्या मिलेगा? इन क्लासेस में आपको हर दिन अलग-अलग तरीके के योगासन, प्राणायाम सिखाए जाएंगे, स्टेप बाय स्टेप बेसिक से मेडिटेशन किस तरीके से करते हैं, यौगिक क्रियाएं किस तरीके से करते हैं, आपको डाइट के बारे में भी गाइड किया जाता है ताकि जो भी आप खाना खा रहे हैं वो माइंडफुल तरीके से और कितना खाना, किस तरीके का खाना आपको खाना चाहिए जिससे आप अपना इफेक्टिव वेट मैनेजमेंट भी कर सकें। इन क्लासेस की जो अप्रोच है वो इंटीग्रेटेड होती है कि आसन, प्राणायाम, मेडिटेशन, यौगिक क्रियाएं, हर एक चीज़ आप अच्छी तरीके से समझें और सीखें और आपकी ओवरऑल हेल्थ जो है वो इम्प्रूव हो सके। अगर आप बिगनर हैं तो घबराइए नहीं, हर एक प्रैक्टिस को मैं बहुत आसान तरीके से बताती हूँ, उनको मॉडिफाई करके बताती हूँ। अगर आप ऑलरेडी योग का अभ्यास करते हैं तो अपनी प्रैक्टिस को और भी ज़्यादा डीपन करने के लिए भी इन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरीके की कोई भी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर डिसीज़ है, जैसे कि थायराइड है, डायबिटीज़ की समस्या, हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर, कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, पीसीओडी, पीसीओएस की समस्या, पीरियड्स बहुत इरेगुलर रहते हैं, रात में नींद ना आने की समस्या, अत्यधिक स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन की समस्या, ये क्लासेस आपके लिए हाईली बेनिफिशियल है। अगर आप इन क्लासेस को जूम के माध्यम से नहीं ज्वाइन कर सकते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरे द्वारा डेवलप किए हुए कुछ कोर्सेज जो कि बहुत ही ज़्यादा बिगनर फ्रेंडली है। स्टेप बाय स्टेप इसमें आपको आसन, प्राणायाम, मेडिटेशन सीखने के लिए मिलेगा और आपके साथ फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि आप किसी भी वक्त, किसी भी जगह और कितनी भी बार इन वीडियोस को प्ले करके अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। इन कोर्सेज और इन क्लासेस के बारे में अगर आपको और जानकारी चाहिए तो मेरी जो ये वेबसाइट है www.yogawithshaheeda.com, आप इस वेबसाइट पर विजिट कर लें, वहाँ से रजिस्ट्रेशन कर लें, या कि फिर आप इस नंबर पर एक व्हाट्सएप कर दें ताकि आपको क्लास के बारे में सारी की सारी डिटेल मिल जाए। मुझे बहुत खुशी होगी और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आप सभी के साथ अपनी क्लासेस के माध्यम से जुड़ने के लिए। तो देखा आपने स्टेप बाय स्टेप मैंने कितनी आसानी से इन अभ्यासों को करना आपको बताया, समझाया, सिखाया, पूरी कोशिश की। आशा करती हूँ मेरी जो ये कोशिश है आपको बहुत पसंद आई होगी। अब आप इन अभ्यासों को खुद भी कर सकेंगे और अपने घर वालों को भी मोटिवेट करेंगे कि वो भी योग का अभ्यास करें। अगर आप चाहते हैं कि आपके सजेस्ट किए हुए किसी टॉपिक पे मैं फ्यूचर में वीडियो बनाऊं तो मुझे बेहद खुशी होगी। नीचे कमेंट करके बताइए कि कौन से टॉपिक पर आप अगली वीडियो देखना चाहते हैं। आप सभी अपना खूब ख्याल रखें और एक बार और रिक्वेस्ट कर रही हूं कि जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइए, क्योंकि इससे मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। ये वीडियो अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और अगर आपको ऐसा लगता है कि इस वीडियो से किसी दोस्त या रिश्तेदार की मदद हो पाएगी जिसको हमेशा बैक पेन, शोल्डर पेन या कंधों का दर्द रहता है, गर्दन का दर्द रहता है, तो इस वीडियो को उन दोस्तों तक ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप सभी अपना खूब ख्याल रखें, खूब इसी तरीके से मेहनत करते रहें, योग का अभ्यास करते रहें। अगली वीडियो में फिर से बहुत जल्दी आप सभी से मिलूंगी। नमस्ते।